अगर आप Stock Market निवेशक हैं और नियमित व भरोसेमंद रिटर्न की तलाश में हैं, तो Dividend लाभांश देने वाले स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो के लिए एक शानदार विकल्प हो सकते हैं। Dividend वो इनाम है जो कंपनियाँ अपने निवेशकों को उनकी इन्वेस्टमेंट के लिए देती हैं। इससे निवेशकों को एक नियमित आय मिलती है, जो लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन के लिए बेहद फायदेमंद होती है। आज हम आपको कुछ ऐसे Dividend यील्डिंग स्टॉक्स के बारे में बताएँगे जो आपके पोर्टफोलियो में स्थिरता और निरंतरता ला सकते हैं। एक, निरलोन लिमिटेड। निरलोन लिमिटेड एक भरोसेमंद Dividend देने वाली कंपनी है, जो छह दशमलव तीन एक प्रतिशत का मजबूत Dividend यील्ड देती है। ये कंपनी काफ़ी स्थिर है, लेकिन पिछले एक साल में इसने केवल एक प्रतिशत का रिटर्न दिया है। निरलोन के Share अभी चार सौ बारह रुपये और पंद्रह पैसे प्रति Equity Share पर बंद हुए हैं, जो पिछले दिन के चार सौ पंद्रह रुपये और पंद्रह पैसे से शून्य दशमलव सात दो प्रतिशत कम है। तीन हज़ार सात सौ चौदह करोड़ रुपए के मार्केट कैप के साथ निरलोन एक स्थिर Stock है, जो नियमित आय के लिए एक आदर्श विकल्प हो सकता है। दो, Styrenix performance materials limited. Styrenix performance materials limited एक ऐसा Stock है जो ग्रोथ और Dividend दोनों का बेहतरीन मेल प्रदान करता है। इसका Dividend यील्ड चार दशमलव एक तीन प्रतिशत है, लेकिन इसने एक साल में बहत्तर प्रतिशत का जबरदस्त रिटर्न दिया है। इसके Share दो हज़ार तीन सौ उनहत्तर रुपये और पचास पैसे पर बंद हुए, जो पिछले दिन के दो हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये और पिचासी पैसे से शून्य दशमलव एक चार प्रतिशत कम है। चार हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपये के मार्केट कैप के साथ ये Stock उन लोगों के लिए परफेक्ट है जो ग्रोथ के साथ साथ आय भी चाहते हैं। तीन, बाल्मर लॉरी इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड। सरकार के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन काम करने वाली ये कंपनी एक स्थिर और हाई यील्डिंग Dividend Stock है। बाल्मर लॉरी इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड का Dividend यील्ड चार दशमलव नौ तीन प्रतिशत है और इसने एक साल में अस्सी प्रतिशत का जबरदस्त रिटर्न दिया है। इसके Share सतहत्तर रुपये और तीन पैसे पर बंद हुए, जो पिछले दिन के सतहत्तर रुपये और बानवे पैसे से एक दशमलव एक चार प्रतिशत कम है। एक हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए के मार्केट कैप के साथ यह एक लो रिस्क और हाई Dividend विकल्प है, जो सुरक्षा और रिटर्न दोनों प्रदान करता है। चार, M P S limited. M P S limited एक ऐसी कंपनी है जो प्लेटफॉर्म, कंटेंट और लर्निंग सॉल्यूशंस प्रदान करती है। यह आधुनिक उद्योगों के साथ तालमेल में काम कर रही है और इसका Dividend यील्ड तीन दशमलव छह चार प्रतिशत है। पिछले एक साल में एमपीएस ने पच्चीस प्रतिशत का हेल्दी रिटर्न दिया है, जो एक संतुलित निवेश का संकेत है। इसके Share दो हज़ार सत्तावन रुपये और पच्चीस पैसे पर बंद हुए, जो पिछले दिन के दो हज़ार चौहत्तर रुपये और पैंतालीस पैसे से शून्य दशमलव आठ तीन प्रतिशत कम है। तीन हज़ार पाँच सौ उन्नीस करोड़ रुपए के मार्केट कैप के साथ एमपीएस लिमिटेड एक भरोसेमंद और स्थिर परफॉर्मर है। इन्हें क्यों चुनें? Dividend स्टॉक्स का सबसे बड़ा फायदा यह है कि यह नियमित और भरोसेमंद आय प्रदान करते हैं, खासकर तब जब मार्केट अस्थिर हो।
निरलोन, स्टायरेनेक्स, बाल्मर लॉरी इन्वेस्टमेंट्स और एमपीएस लिमिटेड जैसे स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो में स्थिरता और विकास दोनों ला सकते हैं। रिटर्न के साथ साथ सुरक्षा भी इन Dividend देने वाले स्टॉक्स को खास बनाता है। डिस्क्लेमर, Share बाजार में निवेश करना जोखिम के अधीन होता है। आपसे विनती रहेगी निवेश करने से पहले खुद का रिसर्च अवश्य करें अथवा अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेकर उसके अनुसार ही अपने निर्णय को तैयार करें। यहाँ दिए गए आर्टिकल्स में दी गई सूचनाओं अथवा जानकारी को जागरूकता के हिसाब से निवेशकों और ट्रेडर के लिए बनाया हुआ है। हम कोई भी निवेश की सलाह कभी भी किसी को प्रदान नहीं करते हैं।